जै मातादी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रविवार की पौरानिक वृत कथा और ये वृत कथा इस प्रकार है प्राचिन काल में एक बुढिया रहती थी वह नीमित रुप से रविवार का वृत करती थी रविवार की दिन सूर्यादे से पहले उठकर बुढिय दिरे दिर उसका घर धन-धन से भर रहा था उस बुढिया को सुखी होते देख उसकी पडोसन उससे जलने लगी बुढिया के कोई गाय नहीं पाल रखी थी आते वे अपनी पडोसन के आंगन से बंधी गाय का गोबर लाती थी पडोसन ने कुछ सोचकर अपनी गाय को घर क बीतर बांदिया, विवार को गोवर ना मिलने से बुढ़िया अपना आंगन लीप नहीं सकी, आंगन ना लीप पाने के कारण उस बुढ़िया ने सुरे भगवान को भोग नहीं लगाया और उस दिन स्वैम भी भुचन नहीं किया, सुरिया सोने पर बुढ़िया भोगी, प् बच्डे को देखा तो वह उससे और अधिक जलने लगी तभी गाय ने सोने का गोवर किया गोवर को देखते ही पडोसन की आँखें फटी की फटी रह गई पडोसन ने उस बुढ़िया को आसपास ना पाकर तुरंद उस गोवर को उठाया और अपने घर ले गई तथा अपन पहले की तरह हर अभीवार को भगवान सूरिय देव की वरत करती और कथा सुनती रही लेकिन सूरिय भगवान को जब पडोसन की चालाकी का पता लगा तो उन्होंने तेज आंधी चलाई आंधी का प्रपोव देकर बुढ़िया के गाय को घर के वीतर बांग दिया सुबह के धनी होने से पडोसन बुरी तरह जल बुनकर राक हो गई और उसने पने पती को समझा बुजा कर उसे नगर की राजा के पास भीर दिया सुनतर गाय को देकर राजा बहुत खुश हुआ सुबह जब राजा ने सोने का गाय का गोबर देखा तो उसे आश्चरे का ठिकाना ना रहा राजा ने बुढिया से गाय और बचड़ा चेंड लिया जिससे बुढिया की सिती फिर सिद्धाइनिया हो गई बुढिया ने दुखी बुढिया दुखी होकर सुर्य देर से प्रातना की सुर्य भगवान को भूखी प्यासी बुढिया पर करुणा आ गई उसी र राजाने पर शंन और उसके पति को दंड दिया फिर राजाने पूरे राज में घोशना कराए कि सभी इस्तरीह पूर 800 लोग वा ने से भर गएपर राजे में चार औरोर खुसाली च düओ गए इस तनी पूरू सुखी जीवन यापन करने लगें और इसफाब अभिवार वरत की पराणे कथा समावत हुई